हेलो फ्रेंड्स, जय श्री महाकाल। मैं सार्थक शुक्ला आप सभी का स्वागत करता हूं YouTube channel study with shipra Tire पर। दोस्तों, आज का हमारा सब्जेक्ट है इतिहास, हिस्ट्री। हिस्ट्री की क्लास दोस्तों ये कौन सी है? पार्ट फाइव है, ठीक है। पार्ट फोर तक मैं करवा चुका हूं। जिसने भी अभी तक पार्ट फोर तक की क्लासेस नहीं देखी हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड कर दी गई है पार्ट वन, टू, थ्री और फोर की, तो आप पहले वो ज़रूर देखें जिन्होंने भी पहले की क्लासेस नहीं देखी हैं। चलिए तो आज की क्लास हम शुरू करते हैं। उससे पहले दोस्तों, पढ़ाई से रिलेटेड वीडियोस की जानकारी के लिए और वैकेंसी से रिलेटेड जानकारी के लिए शिप्रा तिरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि सारे नोटिफिकेशन आपको मोबाइल पर टाइम टू टाइम मिलते रहें। चलिए फ्रेंड्स, तो शुरू करते हैं आज की क्लास। क्वेश्चन है, विजय स्तंभ कहाँ है? और ये होमवर्क में दिया था मैंने क्वेश्चन आपको कि विजय स्तंभ कहाँ पर है। तो विजय स्तंभ है चित्तौड़गढ़ में, और चित्तौड़गढ़ कहाँ पर आता है फ्रेंड्स? राजस्थान में, ठीक है। विजय स्तंभ कहाँ पर है? चित्तौड़गढ़ में। और चित्तौड़गढ़ कहाँ पर आता है? राजस्थान में। अब आज के क्वेश्चंस हैं। आज के क्वेश्चन का पहला सवाल है दोस्तों, आज के लेक्चर का आज का पहला सवाल, गुरु नानक का जन्म कहाँ हुआ था? तलवंडी, कांगड़ा, अमृतसर या आनंदपुर? तो इसका सही आंसर है दोस्तों तलवंडी में। गुरु नानक का जन्म तलवंडी में हुआ था। अगला सवाल है सबसे फेमस दोस्तों, जो कि इतिहास के हिसाब से क्वेश्चन पूछा जाता है, बुलंद दरवाजा। पहले तो क्वेश्चन पूछा जाता है कि बुलंद दरवाजा कहां पर है, लेकिन यहां पर क्वेश्चन अलग है, नहीं तो आप लोग जल्दी जल्दी में कुछ भी आंसर टिक कर दें। बुलंद दरवाजा किस उपलक्ष्य में बनाया गया था? मतलब बुलंद दरवाजा को क्यों बनाया गया था? सभी जानते हैं बुलंद दरवाजा अकबर ने बनवाया था, फतेहपुर सीकरी उत्तर प्रदेश में रहे, ठीक है, यानी उत्तर प्रदेश राज्य में है, फतेहपुर सीकरी में। किसने बनवाया था? अकबर ने बनवाया था। तो ये बुलंद दरवाजा किस उपलक्ष्य में बनवाया था? पुत्र प्राप्ति, विवाह, विजय स्मृति या इनमें से कोई नहीं? तो आपका आंसर हो जाएगा विजय स्मृति, है ना। विजय स्मृति के उपलक्ष्य में बुलंद दरवाजा बनवाया गया था। अगला सवाल है, किस मुगल सम्राट को चित्रकला से अत्यधिक लगाव था? अब आपको पता है कि मैं अपने पार्ट थ्री और पार्ट फोर में काफी बार बता चुका हूं कि चित्रकला से संबंधित अगर किसी मुगल सम्राट के बारे में पूछा जाए तो आपको क्या आंसर लगाना है। तो आपके सामने ऑप्शन है बाबर, अकबर, जहांगीर या शाहजहां। तो आपका आंसर हो जाएगा जहांगीर। जी हाँ दोस्तों, जिसने भी मेरी पहले की क्लासेस देखी हैं वो ये आंसर जरूर दे देंगे। अगला सवाल है, बक्सर के युद्ध का विजेता कौन था? क्लाइव, हेक्टेयर, मुनरो, स्टुअर्ट या फिर मिडोज? दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि न, जो नवाब थे सिराजुद्दौला, वो उन्नीस सौ सत्तावन की, जो सत्रह सौ सत्तावन की लड़ाई थी, पलासी का युद्ध, वो हार गए, वो जीत गए थे। लेकिन जो बक्सर का युद्ध था सत्रह सौ चौसठ में, वो अंग्रेजों के खिलाफ वो हार गए थे, ठीक है। नव, जो नवाब थे सिराजुद्दौला, ठीक है, वो बक्सर का युद्ध उन्नीस सौ चौसठ में हार गए थे। लेकिन किससे हारे थे, किस अंग्रेज से हारे थे?
आंसर है आपका हेक्टेयर मुनरो। अगला सवाल है, चौरी चौरा कहाँ है? दोस्तों, चौरी चौरा जो है वो एक जगह का नाम है, ठीक है, जहाँ पर चौरी चौरा कांड हुआ था, जिस वजह से गांधी जी ने असहयोग आंदोलन वापस ले लिया था। ये किस राज्य में है? उत्तर प्रदेश, बिहार, Madhya Pradesh या बंगाल? तो इसका आंसर होगा उत्तर प्रदेश। चौरी चौरा कहाँ पर है दोस्तों? चौरी चौरा उत्तर प्रदेश में। अगला सवाल, जलियांवाला बाग की घटना कब घटित हुई थी? 1917, 1919, 1921 या 1942? तो बिल्कुल सही आंसर है दोस्तों आप सभी का, क्योंकि आप, मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने आंसर यही लगाया होगा, क्योंकि जलियांवाला बाग हत्याकांड कोई छोटी मोटी घटना नहीं थी। सभी जानते हैं अमृतसर में हुई थी ये घटना, पंजाब के तेरह अप्रैल ते, तेरह अप्रैल 1919। ये घटना, ये दिन दोस्तों कोई नहीं भूल सकता है। जनरल डायर के द्वारा अंधाधुंध गोलियाँ चला दी गई थी। तो चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला है, साइमन कमीशन के विरुद्ध प्रदर्शन में लाठी चार्ज से लगी चोटों से किस नेता की मृत्यु हुई थी? यह बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, है ना। साइमन कमीशन के विरुद्ध प्रदर्शन में लाठीचार्ज से लगी चोटों से किस नेता की मृत्यु हुई थी? लाला लाजपत राय, गोविंद वल्लभ पंत, डॉक्टर सत्यपाल या फिर डॉक्टर किचलू? तो इसका आंसर है दोस्तों लाला लाजपत राय। ठीक है, लाला लाजपत राय की मृत्यु हो गई थी साइमन कमीशन के विरुद्ध जब उन्होंने प्रदर्शन किया था, तो एक लाठी चार्ज में उनकी मृत्यु हो गई थी। अगला सवाल है, उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में भारत विभाजन का कारण था। अब उन्नीस सौ सैंतालीस में अपन जानते हैं ना दोस्तों कि उन्नीस सौ सैंतालीस में क्या हुआ था? बिल्कुल सही, भारत पाकिस्तान अलग हो गए थे। तो भारत विभाजन का कारण क्या था? तो पहला ऑप्शन है सांप्रदायिक शक्तियों की विजय, कांग्रेस की नीतियों की विफलता, अंग्रेजों की फूट डालो और राज करो नीति, या उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर है फ्रेंड्स बिल्कुल सही है, उपरोक्त सभी। सांप्रदायिक शक्तियों की विजय हो गई थी, कांग्रेस की नीतियों की विफलता हुई थी और अंग्रेजों की फूट डालो राज करो नीति बिल्कुल सक्सेस हो गई थी। इस वजह से उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत विभाजन कारण बना था। अगला सवाल है, सैंधव सभ्यता का कौन सा स्थल समुद्र व्यापार का मुख्य केंद्र माना जाता है? हड़प्पा, कालीबंगन, धोलावीरा या लोथल? आंसर है दोस्तों लोथल। लोथल जो है कि अब गुजरात राज्य में है, ठीक है, और ये हड़प्पा सभ्यता का प्रमुख बंदरगाह था। अगला सवाल देखते हैं, सत्यमेव जयते उक्ति सर्वप्रथम कहाँ व्यक्त हुई थी? यानी सीधे सीधे वो पूछा जा रहा है कि सत्यमेव जयते जो शब्द है वो कहाँ से लिया गया है? ऋग्वेद, मुंडकोपनिषद या फिर मनुस्मृति या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सभी जानते हैं इसका आंसर है मुंडकोपनिषद। सत्यमेव जयते उक्ति कहाँ से ली गई है? मुंडकोपनिषद से। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा बुद्ध का मौलिक नाम था? यानी कि जो बुद्ध थे, गौतम बुद्ध, उनका रियल नेम क्या था? गौतम, तथागत, बुद्ध या सिद्धार्थ? तो आप लोगों ने अगर कभी बुद्ध के बारे में पढ़ा हो तो इसका आंसर बिल्कुल सही है दोस्तों, आप लोगों का सिद्धार्थ। गौतम बुद्ध का ओरिजिनल नेम यानी कि रियल नेम क्या था? सिद्धार्थ। अगला सवाल, खजुराहो के मंदिरों का संबंध था। तो दोस्तों, खजुराहो के मंदिरों का संबंध किस वंश से है? परमार, प्रतिहार, चंदेल या चौहान? सभी जानते हैं, जिन्होंने इतिहास कई बार पढ़ लिया होगा दोस्तों, खजुराहो के मंदिरों का संबंध चंदेल से है। चंदेल वंश। क्यों खजुराहो के मंदिरों का निर्माण किस वंश ने करवाया है? चंदेल वंश ने करवाया है। अगला सवाल है, दिल्ली सल्तनत का प्रथम संप्रभुत्ता संपन्न शासक कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश, रजिया या फिर बलबन? तो दिल्ली सल्तनत का जो प्रथम संप्रभुत्ता संपन्न शासक था वो कौन था? इल्तुतमिश। अगला सवाल है, तुगलकाबाद किले का निर्माण किसने करवाया था? गयासुद्दीन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज तुगलक या इनमें से कोई नहीं? तो तुगलकाबाद किले का निर्माण करवाया था गयासुद्दीन तुगलक ने। लोदी वंश के शासक निम्नलिखित में से कौन थे? तुर्क, अफगान, ईरानी या मंगोल? तो लोदी वंश के शासक कौन थे फ्रेंड्स? अफगान थे। ठीक है, अगला सवाल, टोडरमल की मुख्य उपाधि किस क्षेत्र में थी? आप जानते होंगे टोडरमल को, जो कि नौ रत्नों में से एक थे अकबर के, तो इनकी मुख्य उपलब्धि किस क्षेत्र में थी? सामाजिक सुधार, सैन्य विजय, राजस्व प्रशासन या फिर ललित कला? तो इसका आंसर है दोस्तों राजस्व प्रशासन। आप जानते होंगे कि राजस्व विभाग संभालते थे अकबर का, जो कि नौ रत्नों में से एक थे। कौन? टोडरमल। अगला सवाल, वंदे मातरम के रचयिता कौन है? स्वामी दयानंद सरस्वती जी, बंकिम चंद्र चटर्जी, रविंद्रनाथ टैगोर या फिर मोहम्मद इकबाल? तो इसका आंसर है बंकिम चंद्र चटर्जी। वंदे मातरम के रचयिता कौन है? बंकिम चंद्र चटर्जी। अगला है, स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा, यह किसने कहा था? तीसरी क्लास में पढ़ा है। अगर आपको यह आंसर नहीं आता है तो आप बिल्कुल तीसरी क्लास की किताब उठाइए और वहाँ से स्टडी करना शुरू कीजिए, ठीक है। स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा। चार ऑप्शन है, स्वामी दयानंद सरस्वती, सुभाष चंद्र बोस, लोकमान्य तिलक या सरदार भगत सिंह।
बताइए फ्रेंड्स, इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर है लोकमान्य तिलक। स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा, ये किसने कहा था? लोकमान्य तिलक ने कहा था। अगला है, महात्मा गांधी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? लखनऊ 1916, अमृतसर 1919, बेलगाम 1924 या कलकत्ता 1925? तो महात्मा गांधी जी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता की थी बेलगाम 1924। अगला सवाल, महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा था? फादर ऑफ नेशन सभी जानते हैं, हमने ये भी तीसरी चौथी क्लास में पढ़ा है कि महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा था? सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद या फिर रविंद्रनाथ टैगोर? तो आंसर है सुभाष चंद्र बोस। महात्मा गांधी जी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा था? सुभाष चंद्र बोस जी ने कहा था। अगला सवाल है, स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? तो जो स्वामी दयानंद सरस्वती जी थे उनका मूल नाम क्या था? दयाशंकर, गौरीशंकर, अभिशंकर या मूल शंकर? तो सरस्वती जी जो थे, दया, स्वामी दयानंद सरस्वती जी, इनका मूल नाम ही मूल शंकर था। ठीक है, आप ऐसे भी याद रख सकते हैं, स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम ही मूल शंकर था। ठीक है, अगला सवाल है, थियोसोफिकल सोसाइटी ने भारत में कब और कहां अपना मुख्य कार्यालय स्थापित किया, संस्थापित किया? ठीक है, थियोसोफिकल सोसाइटी ने भारत में कब और कहां? ठीक है, तो बताइए, चार ऑप्शन है आपके सामने, इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर है दोस्तों 1886 ईस्वी अडियार। ठीक है, 1886 ईस्वी में अडियार में। अगला सवाल है, सम्मति व्यय अध्यादेश अठारह सौ इक्यानवे निम्न में से किसके सत्प्रयासों से पारित किया गया था? दादा भाई नौरोजी, एम एस बंगाली, बहरामजी एम मालाबारी या फिर ईश्वर चंद्र विद्यासागर? तो सम्मति व्यय अध्यादेश अठारह सौ इक्यानवे किसके द्वारा सत्प्रयासों से पारित हुआ था? बहरामजी एम मालाबारी। मौर्य काल में भवनों का निर्माण लकड़ी से भी होता था, इसका पुरातात्विक प्रमाण मिला। अब कहां मिला ये बताना है, और मौर्य काल में लकड़ियों से मकान बनते थे ये पता चला। ठीक है, अब कहां इसके प्रमाण मिले हैं आपको बताना है। चार ऑप्शन है, कौशाम्बी में, कुम्हर, कुम्हरार में, अंतरजिखेड़ा या फिर तक्षशिला में।
आंसर है कुम्हार, कुम्हार से मिला है, ठीक है, कुम्हार। अब अगला सवाल है, मौर्य प्रशासन में लक्षणाध्यक्ष होता था, तो मौर्य प्रशासन में लक्षणाध्यक्ष कौन होता था ये आपको बताना है। सिक्कों का निरीक्षक, टकसाल का अध्यक्ष, खदानों का अध्यक्ष या चरागाहों का अध्यक्ष। ये क्वेश्चन आपका होमवर्क में है, कमेंट्स आप में आपको इसका आंसर देना है। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कीजिए, शेयर कीजिए व्हाट्सएप फेसबुक पे अपने, और कमेंट्स बॉक्स में आंसर देखिए ये जरूर बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा। और जिसने भी अभी तक वैकेंसीज और पढ़ाई से रिलेटेड वीडियोस की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि जितने भी नोटिफिकेशंस हैं वो आपके मोबाइल पर सीधा आपको मिल सकें। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली क्लास में। थैंक यू फ्रेंड्स, जय श्री महाकाल।